नकसलियों के आतंग से 36 गड़ उभर नहीं पा रहा ना जाने कब तक हमारे से ना नकसलियों के काईराना हरकतों से अपनी जान यूँ ही गवाती रहे एक बार फिर नकसलियों के साथ मुद्भेड में CRPF के जवान मदनपाल सिंग शहीद हो गए हैं वो CRPF में सब इंस्पेक्टर के पद पर तैनात थे आपको बता दें कि बीजापूर के केशकूतूल में पेट्रोलिंग पर निकली CRPF-3 पर नकसलियों ने अचानक हमला बोल दिया था जिसमें हात्रस शहर से सटे गाउं तमन्ना गड़ी के रहने वाले मदनपाल सिंग के साथ दो और जवान भी शहीद हो गए शहीद के पार्थिव शरीर को देखते ही परिवार में कोहराम मच गया वहीं अमबेटकर पार्क में CRPF के जवान को शद्धांजली दी गई इस शोग के मौके पर CRPF के आईजी सुभास चंद्र डि आईजी और प्रदेश सरकार के सहकारिता मंत्री उपेंद्र तिवारी भी मौझूद थे क्या रहान नगसलीयों ने कैसे हमला किया और क्या और यह अमारे ज़वान गजे Hmmm जा रहे थे रास्ते में नक्स्रीयों में शुरंग पुछा रखी थी और वहारा गात्राइब के आपके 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 जारे थी तो रास्ते में कौन सी बटालियां थी और 119 बटालियां थी वीजापुर जनपद में पहना थी वही शहीद के अंतिम दर्शन के लिए जिले के सांसद विधायक सहित डियेम एस पीपुल असबल के साथ मौचूद रहे शहीद के बेटे राहुल ने अपने पिता कोना माखों से मुखागनी दी आखिरकार सेना पर होने वाले नकसलियों के हमले कब तक होते रहेंगे और हमारी सरकार इस तरह के हमलों को कब तक रोक पाएगी ये किसी को नहीं पता पर नकसलियों द्वारा होने वाले इन हमलों को रोकने के लिए कुछ न कुछ हल तो सरकार को निकाल नहीं हुगा जब सेंने गॉरूपया, एप रुषिक्ते ले लीक्ता हूले है। जब स्थमाइब वे झाहिए हैं? जब सेंने फिर्चाइब उर्वी क्यों अर्कर्टव करेंगे हैं? जब सुमाइब ले जब हैं एडोन दोने खात खाते का यहां है